आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें बताना है कि transgenic corn के केस में इनमें से किस जीन की cloning और एक्सप्रेशन की वजह से corn borer को हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर बायोटेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं, क्योंकि transgenic corn से हमारा मतलब है जेनेटिकली मॉडिफाइड एक क्रॉप है जो, जिसमें हमने एक पर्टिकुलर डिजायर्ड जीन को क्लोन करके एक्सप्रेस करवाया हुआ है एक बायोपेस्टिसाइड क्रिएट करने के लिए। बायोपेस्टिसाइड मतलब इस प्लांट में ही हमने इंसेक्ट्स को मारने के लिए, इंसेक्ट से खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए जीन्स डाल दी हैं ताकि हमें केमिकल पेस्टिसाइड्स का यूज़ ना करना पड़े। तो इसको अगर डिस्कस करें, ये जीन हमने ली कहाँ से है? एक बैक्टीरियम होता है जिसको हम बैसिलस थुरिंजिएंसिस के नाम से जानते हैं और इसी से हमने ये इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन प्रोड्यूस करने की जीन ली है जिसको हम बीटी टॉक्सिन बोलते हैं, क्योंकि बैसिलस थुरिंजिएंसिस से ली हुई है। अब ये जो टॉक्सिन प्रोड्यूस होता है इंसेक्टिसाइडल टॉक्सिन, इसकी जीन को लेके हमने क्रॉप प्लांट्स में डाल दिया और यहाँ पर तो कॉर्न की बात की हुई है, लेकिन कई सारे क्रॉप प्लांट्स में कॉर्न के अलावा भी जैसे कॉटन है, टमेटो है, पटेटो, राइस, इन सब में हमने इस जीन को यूज़ किया हुआ है बायोपेस्टिसाइड बनाने के लिए। तो इसमें होता क्या है कि एक प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में इस बैक्टीरिया की बॉडी में ये टॉक्सिन प्रोड्यूस होता है, यानी अभी ये इफेक्टिव नहीं होता, लेकिन जब कोई इंसेक्ट इसको खा लेता है तो वहाँ पर जाकर ये इंसेक्ट के गट में, गट मतलब इसके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में जाकर जब उसको बेसिक पीएच मिलता है, हाई पीएच मिलता है, तो वहाँ जाकर ये एक्टिव हो जाता है टॉक्सिन और उसके जो गट के एपिथेलियल सेल्स होते हैं उनकी ये लाइसिस कराता है, यानी उसके एलिमेंट्री कैनाल को ये डिस्ट्रॉय कर देता है, जिससे इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। अब जनरली देखा ये जाता है कि ऐसा नहीं है कि हमारे पास एक बीटी टॉक्सिन की जीन है, उसको हम किसी भी प्लांट में डाल देते हैं और उसको खाने वाला हर कीड़ा मर जाता है, ऐसा नहीं है। ये जो जीन होती है हमारे पास, ये कई बार इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक होती है, यानी पर्टिकुलरली एक ही ग्रुप को ये इंसेक्ट्स के अफेक्ट करेगी और बाकी ग्रुप्स को अगर वो इसको कंज्यूम भी कर ले तो उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि फील्ड के सारे फ्लोरा एंड फौना को तो हम नुकसान नहीं पहुंचा सकते। और उसी तरह से क्रॉप के लिए भी ये स्पेसिफिक होती है कि कौन सी क्रॉप में हम इसको इंसर्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर transgenic corn की जब बात करें तो corn borer, ये पर्टिकुलर जो हमारे पास पेस्ट है, इसको हम क्राई वन ए बी नाम की जीन डालकर इसकी cloning करवाकर और क्रॉप में एक्सप्रेशन करवाकर corn borer से इसको प्रोटेक्ट करते हैं इसके इन्फेक्शन से, क्योंकि यहाँ पर क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी ये जो दोनों जीन्स हैं ये जनरली कॉटन की क्रॉप में यूज़ करते हैं, कॉटन बॉलवर्म नाम के पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। तो यहाँ पर हमने देखा कि बायोपेस्टिसाइड बनाने के लिए हमने बीटी टॉक्सिन वाली जीन कई क्रॉप्स में डाली हुई है जिसमें कॉर्न भी आ जाता है, और क्योंकि ये जीन इंसेक्ट्स के ग्रुप्स के लिए और क्रॉप के लिए स्पेसिफिक होती है, इसीलिए कॉर्न की क्रॉप में corn borer जो पेस्ट है उसको हटाने के लिए हमने क्राई वन ए बी नाम की जीन यूज़ की थी। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हम सही आंसर मार्क कर देंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।